आज आप लोग के लिए एक बहुत अच्छा कोस्टन ने करा हूं जो कोस्टन है इंट्रीकेशन स्कॉट एक्स प्लास तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो प्लीज हिट बेल आइकन फार दर बेस्ट कोस्टन के लिए नोटिफिकेशन आत हैं तो मेरा नाम जान लिजे कि अंकीत बर्मा है और आपको वेलकम तो माई चैनल अंकीत बर्मा क्लासेश चलिए विदाव टाइम वेस्ट किये हुए आपको यह कुश्टन साल करते हैं जो कि कई बार आ चुका है आप को क्या लिख सकते हो कॉस अपान में साइन एक्स और अंडरूट कॉस एक्स साइन एक्स साइन एक्स केंसिल अंडरूट कॉस एक्स का स्कॉर हो जाएगा इस साइड में और यह कॉस से कॉस केंसिल अंडरूट में साइन एक्स का स्कॉर हो जाएगा डी एक्स अगर इसको साल करेंगे तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा cos x plus sin x अपान में इसको क्या दिख सकतो बावू एक under root में कर दो sin x और cos x dx अब यहीं से आपको बहुत अच्छे तरह से देखना है अगर मैं उपर under root 2 से multiply करूँ नीचे भी under root 2 से तो यह under root 2 में चला जाएगा ना root में चला जाएगा 2 अब एक question देखो क्या मैं under root 2 के जगह पर यह रख सकता हूँ कैसे मैं एक एक चीज को प्रूब कराऊंगा cos x plus sin x अपान में यह क्या रख रहा हूँ थोड़ा सा दियान देना 1 minus यहाँ पर रखोंगा 1 ठीक है और क्या रख रहा हूँ sorry for that sin x plus cos x रख रहा हूँ ठीक है थोड़ा ध्यान दीजेगा मैंने क्या किया ठीक अब मैंने sorry यहाँ पर minus ठीक है कैसे रख रहा हूँ देखना 1 minus sin x minus cos x का whole square रख रहा हूँ आच्छे इसको मैं प्रूब करके दिखाऊंगा कि equal to 2 sin x कैसे होता है cos x यह 1 के जग अपर क्या रख सकता हूँ sin square x plus cos square x ठोकि जानते हैं इनकी value क्या होती है 1 होती है minus इसको रुकिए sin square x plus cos square x minus 2 sin x cos x होता है की नहीं होता है डियर बताओ a minus b का whole square ठीक है तो आप इसको इतनी value कितनी हो जाती है अब इससे बढ़िया आपको समझना पड़ेगा समझने के लिए आपको पास दिमाग होना चाहिए इस minus से इसमें multiply करो तो यह sin square x plus cos square x minus sin square x minus cos square x plus 2 sin x cos x क्योंकि जब आप minus से multiply करेंगे तो यह plus वाला minus हो जाएगा minus वाला plus हो जाएगा यह से यह cancel, यह से यह cancel क्या आगया मेरे पास 2 sin x ही तो आया यानि 2 sin cos x के जगह पर यह रख सकता हूँ देखो मैंने प्रूब करके दिखा दिया really देखो sin square x plus cos square x 1 होता है और यह minus b पर whole square को मैंने तोड़ा यह minus इसमें multiply किया यह इसमें multiply किया 2 sin x cos x के जगह पर यह रख सकता हूँ अब आगे चलते है sin x minus cos x को अगर हम t मान ले तो जब इसको differentiate करेंगे तो क्या हो जाएगा cos x और sin का होता है cos का होता है minus sin तो plus हो जाएगा sin x और dx is equal to dt यानि उपर वाले के जगह पर यह तरह के जगह पर क्या रख सकता हूँ under root 2 dt और under root में 1 minus t का whole square और इसका formula क्या होता है आपको पता है sin x का differentiation कितना होता है 1 minus 1 minus x तो यह क्या हो जाएगा 2 sin inverse t plus c आटी कितना माना था value रख दीजिए sin t की value कितनी थी t value यहाँ पर मैंने put किया है क्या put किया है t is equal to shine x minus cos x plus c तो यह question को बहुत अच्छी तरह से समझ लीजिए इस पर definite वाले भी आते हैं यहाँ पर definite लगा देगा limits और ऐसे भी आते हैं तो please please इस questions को बहुत ध्यान दे next video next question में आपके साथ मिलता रहेगा अगर आपको यह पसंद है तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मिलते हैं तो क्लिक करें बाए झाले आते हैं